हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। और ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली नहीं है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप इस वीडियो को गौर से देखोगे और इस वीडियो को समझोगे तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। इस वीडियो से बहुत कुछ आप लर्न करने वाले हो इस वीडियो से। वीडियो एंड तक जरूर देख लेना, वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग और साथ ही साथ बहुत इंपॉर्टेंट भी होने वाली है। तो इसमें वीडियो में आपको मैं इंट्रोड्यूस कराने वाला हूं एक कंपनी से जिसका नाम है DFRAC, D F R A C, DFRAC. ये ऐसी एक फैक्ट चेक ऑर्गेनाइजेशन सेंटर है जहां से आप पता लगा सकते हैं कि कौन सी न्यूज़ फेक है और कौन सी न्यूज़ रियल है। ठीक है, ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, मैं आपको बताता हूँ, ये सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल है। साथ ही साथ ये वर्क कर रहे हैं वेबसाइट्स पे और Twitter, Instagram, Facebook and Telegram, मतलब जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है वहां पर ये अवेलेबल है। अगर आपके पास कुछ भी एक इस तरह की अफवाह की अफवाह की इमेजेस आ रही हैं या अफवाह की आप कुछ भी आपके पास वीडियोस आ रही हैं और आप पता लगाना चाहते हो कि भाई ये फेक है या रियल है या अभी की है या पिछली कई साल पुरानी है, क्योंकि लोग क्या करते हैं, आपको मिसलीड करते हैं, आपको fake news आपके सामने फॉरवर्ड करते हैं, जबकि वो न्यूज़ काफ़ी साल पुरानी होती है और उसको कुछ इस तरह से मैन्युफैक्चर करते हैं, उस तरह से उसको डिज़ाइन करते हैं कि ऐसा लगता है कि जैसा भाई अभी की हुई हो। सबसे पहले मैं उनकी वेबसाइट पर लेके चलता हूँ, आप वेबसाइट में जा करके देख लेना कि भाई किस तरह का कंटेंट उनका होने वाला है और होता है। और आप सोशल मीडिया पर भी देख सकते हैं, वहाँ पर बहुत मतलब एक बिल्कुल सटीक, बिल्कुल एक एविडेंस के साथ वहां पर प्रूफ किया जाता है कि हाँ ये न्यूज़ फेक है या ये मिसलीड कर रहा है या हेट स्पीच है। कंप्लीट इस इन सब चीज़ों के बारे में इस DFRAC fact check organisation centre में बताया जाता है। तो आप इस इसको साइट्स को भी एंड सारे के सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को आप फॉलो कर लीजिए। अगर आपके पास भी इस तरह के आपके ग्रुप्स में या कहीं पर भी अगर आपको कोई fake news नज़र आती है जिसका कोई एक तथ्य नज़र नहीं आता कि हाँ भाई ये सच्ची है या झूठी है, अगर आप कंफ्यूज हो, ठीक है, तो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर उनकी आपको आ, मेल भी मिल जाएगी और साथ ही साथ आप उनको मैसेज भी कर सकते हो मैसेंजर के थ्रू या किसी भी, मतलब आप Facebook पे हो तो भाई Facebook पे भी आप मैसेज कर सकते हो कि भाई हमें इसका पता लगाना है कि भाई ये रियल है या फेक है। आप इंस्टाग्राम पे हो तो भाई इंस्टाग्राम पर भी उनको मैसेज करके आप पूछ सकते हो कि भाई ये रियल है या फेक है या अभी की है या पिछली है। तो कंप्लीट ये इस चीज़ पर वर्क कर रही है क्योंकि आप मिसलीड होने से बच सकते हो, आप फेक न्यूज़ फॉरवर्ड करने से बच सकते हो। क्योंकि आज के टाइम में क्या हो रहा है, जब भी कोई खबर आती है चाहे वो पाँच साल पुरानी हो, लेकिन उसको इस तरह से डिजाइन किया जाता है कि भाई जैसा आज ही की न्यूज़ हो, जैसा ये आज ही की हाल ही की न्यूज़ हो, तो आप उसको क्या करते हैं, आप उसको बगैर सोचे समझे, बगैर फैक्ट चेक करे, बगैर उसको रीड करे, आर्टिकल्स को बगैर रीड करे, आप दूसरे ग्रुप में फॉरवर्ड कर देते हो, तो उसके, उससे क्या होता है, उससे एक मिसलीड पैदा हो जाती है, उससे मतलब माइंड के अंदर गलत फहमियाँ पैदा हो जाती हैं बहुत सारी। मतलब मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू बताता हूँ, जैसा कोई हिंदू मुस्लिम को लेकर के यहाँ पर अफवाहें उड़ाई जाती हैं कि भाई पाकिस्तान से ये खबर आ रही है या इस इंडिया इस, इस कंट्री से ये खबर आ रही है, तो आप जब तक किसी एक रेपुटेड, जब तक किसी रेपुटेड आर्टिकल्स या रेपुटेड न्यूज़पेपर्स या न्यूज़ चैनल्स में जब तक नहीं बताई जा रही है वो बात, जब तक आप उस पर विश्वास नहीं कर लेना, मत करना भाई, क्योंकि अगर आप वही चीज़ पढ़ोगे और आप बगैर मतलब उसको सोचे समझे, क्योंकि उस पर कोई ना टाइम होता, ना कोई डेट होती, ना किसी, किसी कंपनी का स्टाम्प होता, ना मेल होती, किसी तरह की कोई वहां पर ऐसा एविडेंस नहीं होता कि हाँ भाई इसको हम एक पता लगा सकते हैं कि भाई ये सच्ची है या झूठी है। तो भाई अगर आपको वो पता लगानी है तो भाई इनके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जाओ और वहां पर उनको फॉलो करो। अगर आपके पास भी इस तरह की fake news या हेट स्पीच आपके पास आ रही हैं और आप उनका, उनका हकीकत जानना चाहते हो तो मैसेज कर, करके आप पूछ सकते हैं, उनको मेल भी कर सकते हैं और आपकी जो भी प्रॉब्लम्स है कि भाई ये इस तरह से खबर फैलाई जा रही है, आप उनको बता भी सकते हैं कि भाई इस चीज़ से कैसे बचा जा सकता है। तो भाई मैं आशा करता हूँ अगर आपके पास भी इस तरह के मैसेजेस आ रहे हैं, मिसलीड कर रहे हैं आप लोगों को, आपके ग्रुप में उल्टे सीधे मैसेजेस आ रहे हैं, आप उनका पता लगाना चाहते हो तो भाई प्लीज एक बार इसको DFRAC fact check organisation centre को आप फॉलो करो और देखो कि भाई किस किस चीज़ों पे ये Fact check कर रहे हैं, किस किस चीज़ों पे मिसलीडिंग देख रहे हैं, हेट स्पीच से हम किस तरह से रोकने का काम कर रहे हैं। ये वैसे मैं आपको बता दूं एक बहुत अच्छा काम ये कर रहे हैं। ये आपको fake news जो फैलाई जाती है ग्रुप्स वगैरह में, बहुत ज़्यादा व्हाट्सअप ग्रुप पे, इंस्टाग्राम में, मतलब बहुत सारे सोशल मीडिया पर उस चीज़ को एकदम फैला दिया जाता है और लोगों को लगता है कि हाँ भाई यही सच्चाई है, लेकिन वो सच्चाई नहीं है, सच्चाई कुछ और होती है। तो मैं चलता हूँ इनकी वेबसाइट पर लेकर के आपको हकीकत दिखा देता हूँ कि भाई कहाँ काम कर रही है ये कंपनी, किस चीज़ को रोकने का काम कर रही है ये कंपनी, किस चीज़ को बढ़ावा दे रही है ये कंपनी। तो चलता हूँ मैं सीधा अपने लैपटॉप की डिस्प्ले पर लेकर और मैं आपको सारे के सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूँ, वहां पर जाकर के उनको फॉलो करो। और अगर आप भी पता लगाना चाहते हो कि भाई आपके पास जो भी न्यूज़ आ रही है या किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से आप देख रहे हैं कि हाँ भाई ये खबर सच्ची है या झूठी है, मतलब आप बिल्कुल पता नहीं लगा पा रहे हो, तो भाई आप उनको डीएम करिए या उसको फोटो सेंड करिए, आप जो भी आपके पास है जिसका भी आप पता लगाना चाहते हो, तो आपको with in one and two hours के अंदर वहां से आपको रिवर्ट मिल जाएगा। ठीक है, तो चलते हैं अपनी लैपटॉप की डिस्प्ले पर।
तो दोस्तों आ चुका हूं मैं अपनी लैपटॉप की डिस्प्ले पर और आप यहां पर देख सकते हैं DFRAC, ये DFRAC की वेबसाइट है। यहाँ पर आप नीचे की ओर देख सकते हैं, यहाँ पे ये Fact check भाजपा सांसद मनोज तिवारी की दिल्ली वालों ने की पिटाई।
तो ये क्या खबर थी, इसके हम अब गहराइयों में जाते हैं। तो सबसे पहले मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। ये सोशल मीडिया पर वायरल हो रही थी वीडियो कि भाई मनोज तिवारी पर दिल्ली वालों ने पिटाई की है, लेकिन जब फैक्ट चेक, जब DFRAC वालों ने इस पर रिसर्च किया तो भाई ये फेक साबित हुआ। यहाँ से आप इसके बारे में पढ़ सकते हैं कि भाई क्या हुआ, उसको क्यों हुआ, कैसे मतलब ऐसे पट्टी वट्टी क्यों बंधी हुई है। तो कंप्लीट इसके अंदर इन्होंने इसके फैक्ट चेक में बताया हुआ है कि भाई क्यों ऐसा क्यों हुआ। तो बेसिकली ये इसी पर काम करते हैं, कोई भी अफवाह उड़ाते हैं, चाहे वो इनका, क्योंकि ये किसी पर्टिकुलर वे में काम नहीं करते या किसी पॉलिटिशियंस या किसी पॉलिटिक्स के लिए काम नहीं करते। अगर कोई भी गलत कर रहा है, वो कोई भी कम्युनिटी का है या कोई भी पॉलिटिशियन पार्टी है, अगर कोई भी गलत कर रहा है तो भाई ये यहाँ पर उसके खिलाफ छपेगा। तो यहाँ पर इसका अबाउट यहाँ पे पढ़ सकते हैं, इसके अबाउट सेक्शन में आप जा करके, ठीक है। और भी बहुत सारी जो मतलब हेट स्पीच फैलाते हैं, जो भी हेट स्पीच सोशल मीडिया पर अपनी पोस्ट वगैरह डालते हैं, तो ये उसको रोकने का काम करते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मुसलमान में आज तक शिया और सुन्नी भाई भाई नहीं हो पाए, कुछ मूर्ख हिंदू कहते हैं हिंदू मुस्लिम भाई भाई। तो एक हेट स्पीच फैला रहा था एक सोशल मीडिया, जिनका नाम आप यहाँ पे देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, ठीक है। और ये मतलब उसको पूरा पर पे रिसर्च करते हैं और उसको एनालाइज करते हैं कि भाई क्यों उसने चलाया, तो कंप्लीट उसके बारे में बताते हैं। अभी कुछ टाइम पहले आपने ये खबर भी सुनी होगी, शाहरुख खान गद्दार है, तो ये भी खबर लोगों ने काफ़ी चलाई है अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। तो यहाँ पर ये भी फेक निकली। तो जो भी हेट स्पीच या मिसलीड करने की कोशिश करता है तो ये उस पर रिसर्च करते हैं और उसका सच, उसका जो सच है वो बाहर निकालते हैं। और अब मैं इनके आपको यूट्यूब चैनल पर लेके चलता हूँ। यूट्यूब चैनल इनका है DFRAC के नाम से ही है, ये इनका चैनल है। अभी इनकी स्टार्टिंग ही है, इन्होंने अभी ये तेईस चौबीस वीडियो डाली हुई हैं। और इनके हम यहाँ पर आप यहाँ देख सकते हैं वेबसाइट का लिंक है, Twitter Facebook पर ये एक्टिव हैं बहुत ज़्यादा। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो भी जिस दिन भी ट्रेंडिंग में रहता है इनका एक गूगल ट्रेंड जाता है, ठीक है। जैसा आज ईद उल मिलाद बहुत ट्रेंडिंग में था, तो ये उसका प्रॉपर एक पोस्ट बनाते हैं कि भाई वो ट्रेंडिंग में कहाँ पर चल रहा है, क्यों ट्रेंडिंग में है वो और किस टाइम ट्रेंडिंग में है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ईद उल मिलाद के बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है। और जम्मू एंड कश्मीर के अंदर ये ट्रेंड कर रहा है और इस टाइम ट्रेंड कर रहा है, तो आप पूरा ग्राफिक्स में ग्राफ देख सकते हैं। बाकी Twitter पे क्या ट्रेंडिंग में चल रहा है वो सब, लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, ये आज ट्रेंड कर रहा था ये, तो इनका ये पोस्ट जाता है डेली। बाकी जो भी ये देख सकते हैं आप यहाँ पे मनोज तिवारी का Twitter पे भी आ, आ गया है। जो भी कोई मिसलीड करता है या आपको हेट स्पीच फैलाता है तो भाई ये उसी को रोकने का काम ये करते हैं DFRAC। ये एक स्कैम पर वर्क चल रहा था बेसिकली। ये आर्मी वाले बन के OLX पे, Facebook पे अपना सामान बेचते हैं, बस पैसा ले लेते हैं लेकिन सामान नहीं पहुंचता, ये उस पर भी वर्क कर रहे थे, ठीक है। तो इस तरह से मतलब वर्क करते रहते हैं। जैसा एक अभी मिसलीडिंग कर रहे थे कि भाई शाहरुख खान का प्लेन क्रैश में मौत हो गई है, तो उसकी ये उस पर रोकने का काम ये करते हैं कि भाई किस किन लोगों ने फैलाया है, क्यों फैलाया है, ठीक है, क्या मोटिव है उनका फैलाने का, कंप्लीट ये उस पर रिसर्च करते हैं। जैसा ये बंदा हेट फैला रहा था तो इसका जो अकाउंट है वो सस्पेंड हो गया। तो इस तरह से अगर आप ये काम करते हो, I hope आप नहीं करते होंगे, लेकिन अगर आप सोचते भी हो तो भाई प्लीज़ मत करना, क्योंकि आपकी इतनी मेहनत है, आप इतने टाइम से वर्क कर रहे हो सोशल मीडिया पर, और अगर आप एक गलत पोस्ट कर देते हो तो भाई आपको वहाँ पर सस्पेंड भी, आपके जो अकाउंट हैं उनको भी सस्पेंड कर दिया जाता है। तो भाई इन सब चीज़ों से बचो, क्योंकि ये हमारी नुकसान की चीज़ है। और अगर आपके पास भी कोई न्यूज़ आती है और आपको लगता है कि ये फेक है तो आप इनको डीएम कर सकते हो और उसका सच जान सकते हो कि भाई वो खबर सच्ची है या झूठी है। अगर आपके सामने मिसलीडिंग, आपको कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आप यूज़ करते हो, अगर आपको वहाँ पे कोई भी मिसलीड करता हुआ नज़र आता है या हेट स्पीच फैलाता हुआ नज़र आता है, तो आप उसका स्क्रीनशॉट लेकर के DFRAC को डीएम कर सकते हो, वहाँ से आप उसके अकाउंट को भी सस्पेंड करा सकते हो।
तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो भाई प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, और DFRAC को भी आप फॉलो कर लीजिए और चैनल पे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Thank you.